नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं db live की स्पेशल रिपोर्ट। EVM में गड़बड़ी का मुद्दा बढ़ता ही जा रहा है। EVM को लेकर जन आंदोलन खड़ा हो गया है और अब चुनाव आयोग को घेरने की तैयारी चल रही है। पैदल मार्च निकालकर अब EVM में हो रही गड़बड़ी की शिकायत चुनाव आयोग तक पहुंचाने की तैयारी हो रही है। 5 जनवरी को EVM के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन होगा। इसके साथ ही जंतर मंतर पर भी विरोध प्रदर्शन किया जाएगा 6 जनवरी को, और यह प्रदर्शन होगा चुनाव आयोग के कार्यालय के सामने और जंतर मंतर पर। क्या कुछ इसको लेकर तैयारियां चल रही हैं, इसके बारे में आपको आगे जानकारी देंगे। उससे पहले आपको बताते हैं कि कैसे कांग्रेस ने मोर्चा खोल दिया है और एक और वार EVM पर कर दिया गया है। दरअसल इंडिया गठबंधन के नेताओं ने एक बार फिर EVM और वीवीपैट के संचालन पर विपक्ष की चिंताओं पर चर्चा करने के लिए मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार के साथ बैठक के लिए समय मांगा है और इस मामले को लेकर कांग्रेस महासचिव Jairam ramesh ने मुख्य चुनाव आयुक्त को पत्र लिख दिया है। इसके बारे में जानकारी देते हुए Jairam ramesh ने ये 9 अगस्त 2023 से पहले के लिखे पत्रों का भी जिक्र किया है। उस समय भी विपक्षी दलों ने EVM से संबंधित चिंताओं को रेखांकित करते हुए आयोग को ज्ञापन सौंपा था, लेकिन इस पर कोई सुनवाई नहीं हुई है। ये Jairam ramesh के तरफ से बताया गया है। Jairam ramesh ने यह कहा कि 2 अक्टूबर 2023 को हमने वकील के माध्यम से एक मेमोरेंडम भेजा था, उसमें कुछ महत्वपूर्ण चिंताएं उठाई गई थी जो 23 अगस्त 2023 के चुनाव आयोग के स्पष्टीकरण में अनसुनी रह गई थी। उस पर कोई रिस्पांस नहीं मिला है। मैं एक बार फिर इंडिया गठबंधन के नेताओं की 3 से 4 सदस्यीय टीम को आपसे और आपके सहयोगियों से मिलने और वीवीपैट पर अपना दृष्टिकोण रखने के लिए कुछ मिनट का समय देने का अनुरोध करता हूं। निश्चित रूप से ये बिल्कुल उचित और वैध अनुरोध है। अब सिर्फ कांग्रेस ही नहीं बल्कि तमाम विपक्षी दल EVM को लेकर सवाल खड़ा कर रहे हैं और इसीलिए इस मुद्दे को इंडिया गठबंधन की बैठक में भी उठाया गया था और वीवीपैट से निकलने वाली पर्चियों को लेकर चिंता व्यक्त की गई थी। वहीं चुनाव आयोग का यह कहना है कि लोकसभा के चुनाव के मामले में परिणाम घोषित करने से पहले हर विधानसभा क्षेत्र या हर विधानसभा क्षेत्र के 5 चयनित मतदान केंद्रों की मुद्रित वीवीपैट पर्चियों का अनिवार्य सत्यापन किया जाता है। लेकिन विपक्ष का यह कहना है कि वीवीपैट पर्चियों को मतदाताओं को सौंप दी जाए और उसके बाद ही सारे वोटों की गिनती हो। हाल में ही जनता की ओर से राजनीतिक दलों को शिकायतें आई हैं कि वीवीपैट की मशीनों को भी प्रभावित करके नतीजे बदले जा सकते हैं। Jairam ramesh से पहले कांग्रेस नेता Sam Pitroda ने भी EVM पर सवाल उठाते हुए ये कहा था कि अगर EVM को ठीक नहीं किया गया तो भाजपा 2024 के आम चुनाव में 400 सीटें जीतेगी। अब आपको बता दें कि Sam Pitroda कांग्रेस से जुड़े होने के अलावा जाने माने टेक्नोक्रेट हैं, जिन्हें पूर्व पीएम राजीव गांधी विदेश से भारत में टेकोकॉम और जिन्हें पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी विदेश से भारत में टेलीकॉम और कंप्यूटर क्रांति के लिए भारत लेकर आए थे। इसीलिए Sam Pitroda के बयान के बाद से ही जनता भी चुनाव आयोग से सवाल पूछ रही है कि आखिर EVM को लेकर खड़ी हुई चिंताओं को दूर करने के लिए विपक्ष को मिलने का वक्त क्यों नहीं दिया जा रहा है। अब इंडिया गठबंधन के नेताओं के अलावा supreme court के वकीलों ने भी मोर्चा खोला हुआ है। EVM का मुद्दा supreme court में चल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ लोकसभा चुनाव को देखते हुए चुनाव आयोग से मामले में जनता की चिंताओं को दूर करने की मांग की जा रही है। supreme court के वकील महमूद प्राचा ने भी पांच तारीख को EVM के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन करने की चेतावनी दी है। उन्होंने ये कहा है कि EVM से चुनाव कराना सबसे बड़ा फ्रॉड है और EVM से चुनाव कराना लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा खतरा है। उन्होंने 50 सील बंद EVM की भी मांग की है और पैदल मार्च निकालने की भी बात कही है। क्या कुछ कहा है महमूद प्राचा ने, सबसे पहले वो आपको सुनाते हैं, सुनिए।
पाँच तारीख को चार बजे पटियाला हाउस गेट नंबर चार से पैदल चल के एक जो ऐसे सिटीजन्स हैं ना जिसके बारे में अभी मैंने इलेक्शन कमीशन का लिखा था कि अलर्ट सिटीजन्स जो हैं, जो कॉन्शियस सिटीजन है, जो चिंतित सिटीजन्स हैं इलेक्शन की न्यूट्रलिटी के बारे में, जिसमें वकील सबसे ज़्यादा संख्या में होंगे, पटियाला हाउस गेट नंबर चार से पैदल चल के इलेक्शन कमीशन के ऑफिस जाएंगे। हम इलेक्शन कमीशन से रिक्वेस्ट भी लेटर भेज रहे हैं उन्हें कि वो इस डेलीगेशन को जो कि पैदल चल के आएगा उन्हीं की आह्वान पे, जो आह्वान उन्होंने 2017 से कर रखा है कि सभी सिटीजन्स जो है वो चौकन्ने रहें और अगर कोई धांधली गड़बड़ी नजर आए तो उसके बारे में एक्शन लें, हमारे संज्ञान में लाएं। तो इलेक्शन कमीशन के संज्ञान में EVM की धोखाधड़ी, फ्रॉड, जिसको वो अपने ही जो 2017 में एक और भी प्रेस रिलीज इलेक्शन कमीशन ने जारी की थी जिसमें ये बताया गया था कि इसको हम अपडेट कर रहे हैं, एम थ्री वाला अब ला रहे हैं, एम थ्री जो 2017 से आया हुआ है उसको भी अपग्रेड करने की, उसको जो खराब हो गए उनको बदलने की, ये इलेक्शन कमीशन के वर्ड्स हैं, मेरे नहीं है, कि ये खराब हो सकता है, इसको इंप्रूव किया जाना चाहिए, इसमें एडिशंस की जानी चाहिए, इसमें इसको चेंज करने की भी आवश्यकता होती है, ऐसा वो खुद कह रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्शन वोटिंग मशीन में इलेक्शन कमीशन इस मजबूरी की हालत में जो हमें सबको नजर आ रही है, supreme court भी इस वक्त प्रेशर में है, इलेक्शन कमीशन भी प्रेशर में है, तो इस मजबूरी की हालत में भी इलेक्शन कमीशन क्या हिंट कर रहा है पब्लिक को कि ये पूरी तरीके से सुरक्षित नहीं है।
तो सुना आपने supreme court के वकील महमूद प्राचा को, वो साफ ये बता रहे हैं कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन और इसके साथ ही supreme court जो है वो प्रेशर में है और इसीलिए जब उनके तरफ से ये कहा गया था कि EVM को कोई हैक नहीं कर सकता है और अगर कोई कर सकता है तो आकर EVM को हैक करे, तो एक वो इशारा था और इसीलिए हम यहाँ पर एकजुट हुए हैं। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जनता का अगर मुझे समर्थन मिलेगा तो फिर चुनाव से पहले महमूद प्राचा का ये बड़ा बयान है कि चुनाव से पहले EVM को लेकर अगर जनता का समर्थन मिलता है तो एक ऐसा आंदोलन खड़ा करेंगे कि चुनाव जो होगा वो बैलेट पेपर से होगा। ये बड़ा बयान उन्होंने db live से जब बातचीत की तो वहां पर उन्होंने दिया और बताया कि किस तरीके से जंतर मंतर पर भी एक बड़ा आंदोलन जो है वो शुरू हो रहा है EVM को लेकर और 6 जनवरी को विरोध प्रदर्शन EVM में गड़बड़ी को लेकर और EVM से जुड़ी जो भी दिक्कत परेशानी आ रही है और उस पर सुनवाई नहीं हो रही है उसको लेकर किया जाएगा। इसके साथ ही तमाम जो विपक्षी दल के नेता हैं वो भी EVM को लेकर आवाज उठा रहे हैं। जनता का भी समर्थन मिलता हुआ नजर आ रहा है। जनता भी सोशल मीडिया से लेकर अब मीडिया में भी कहीं ना कहीं इसको लेकर बातें जो है वो शुरू हो गई हैं। शायद इसीलिए कुछ दिन पहले ही इस पूरे मामले को लेकर चुनाव आयोग को सफाई देनी पड़ी थी, लेकिन वो सफाई काम नहीं आई है। एक बड़ी चुनौती जो है वो supreme court के वकील के तरफ से दी गई है कि 50 EVM आप मुझे दीजिए और उसके बाद हम आपको हैक करके दिखाएंगे और ये सब कुछ मीडिया के सामने होगा। तो एक बड़ा चैलेंज चुनाव आयोग को मिल गया है। दरअसल चुनाव आयोग ने यह चैलेंज दिया था कि अगर कोई EVM को हैक कर सकता है तो वो सामने आए और EVM को हैक करके दिखाए। अब supreme court के वकील ने EVM को लेकर इस तरीके का मोर्चा खोला। विपक्षी दल के जो नेता हैं वो भी EVM को लेकर मोर्चा खोले हुए हैं और EVM को हैक करके दिखाने की बात जो है वो की जा रही है। तो इसी की तरह तमाम जो है नेता इस पर लगातार बयान देते आए हैं। इससे पहले Sam Pitroda का भी बयान आया जो कि हमने आपको बताया। Jairam ramesh ने भी चुनाव आयोग को एक पत्र लिखा है और मांग की है कि जो भी हमारी चिंताएं हैं उसे दूर की जाए, क्योंकि शक जो खड़ा हुआ है उसे दूर करना लोकसभा चुनाव से पहले बेहद जरूरी है ताकि जनता को EVM पर विश्वास हो। और इस वक्त जो नतीजे आए हैं, पांच राज्यों के जो विधानसभा चुनाव पिछले साल के अंत में हुए हैं, जो नतीजे हैं उसे देखकर EVM पर सवाल खड़ा हो रहा है। EVM की गड़बड़ी को लेकर लगातार बातें चल रही हैं। बताया ये जा रहा है कि जो नतीजे हैं वो उस जो भी जमीनी परिणाम थे और जिस तरीके से जमीन पर जो बातें चल रही थी और जो भी जनता का मत था वो नतीजों में नहीं दिखाई पड़ रहा है और इसीलिए EVM को लेकर कई बड़े सवाल हैं और उन सवालों का जवाब चुनाव आयोग से मांगा जा रहा है। और यही बात महमूद प्राचा की तरफ से भी की गई कि हम चुनाव आयोग को तमाम शिकायतों को लेकर वो शिकायतें उन्हें सुनाएंगे और ये भी बताएंगे कि EVM हमें मिले और उसके बाद हम आपको हैक करके दिखाएंगे। साथ ही जंतर मंतर पर भी विरोध प्रदर्शन करने की बात उनके तरफ से की गई है। तो देखते रहिए db live, मैं आंचल।